हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है teaching pariksha के आज के इस वीडियो में, जिसके अंदर में हम लोग हमारा टीचिंग Exams के लिए gk, हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी, इन सभी के लिए जो एक श्रृंखला चला रहे हैं उसको एक कदम और आगे बढ़ाएंगे। तो आप सभी लोग जल्दी जल्दी से बता दीजिए अगर आप लोगों को आवाज़ बराबर आ रही है, स्ट्रीमिंग भी आप सभी को बराबर है। जितने भी लोग जुड़ चुके हैं उन सभी का स्वागत है, सभी को गुड इवनिंग। चलिए बहुत बढ़िया जी, बिल्कुल रंजीत सिंह जी डीएलएड वाले डाल सकते हैं फॉर्म सिक्स टू एट के अंदर में बिहार में भी। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर। मैं, मैं आप लोगों के साथ में आगे बढ़ने से पहले एक बहुत ही जो है सुंदर सा कोट आप लोगों के साथ में शेयर करना चाहूंगा। Study while others are sleeping, work while others are loafing. जब जब बाकी के लोग जो है मस्ती कर रहे हैं, जब सो रहे हैं, उस समय में आप लोगों को काम करना है, उस समय आपको स्टडी करना है। Prepare while others are playing, जब बाकी के लोग जो है ना प्ले कर रहे हैं, घूम फिर रहे हैं, खेल रहे हैं, उस समय में करो। वही dream while others are wishing, ठीक है, ड्रीम करना है आप लोगों ने, जब सिर्फ लोग विश कर रहे हैं उस समय में आपने ड्रीम करना है, और अपने ड्रीम को हासिल करने के लिए फिर से वही वाली चीज है कि बाकी लोग जब सिर्फ ड्रीम कर रहे हैं उस समय में आप लोगों ने काम करना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ने का एक ही तरीका है आप लोगों के पास में, अगर आप लोगों ने अपने आप को बेहतर बनाना है, इस कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड के अंदर में आगे रहना है, तो उस समय भी मेहनत करनी पड़ेगी जब बाकी लोग मेहनत नहीं कर रहे हैं। ये चीज़ याद रखिए आप सभी लोग। ओके, चलिए तो पहले क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हम लोगों के आज के सेशन के अंदर में, ठीक है। तो ये आप लोगों का क्वेश्चन है। जल्दी जल्दी से फ्रेंड्स इस सेशन को आप लोग लाइक कर देंगे। जितने भी लोगों ने इस सेशन को लाइक कर दिया उन सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। ओके, तो लाइक कर देंगे फ्रेंड्स, जहां भी आप लोग शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ में, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, वहां पर मैं शेयर भी जरूर कर देंगे, ठीक है। जैसे कि काफ़ी सारे लोग यहाँ पर मैं ऑलरेडी लाइक कर चुके हैं, तो उन लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए फ्रेंड्स, अगर हम लोग बात करें हमारे पर्टिकुलर क्वेश्चन की, तो हड़प्पा स्थल किस नदी के तट पर स्थित है? सरस्वती, ब्यास, इंडस, रावी। तो फ्रेंड्स हड़प्पा नदी जो है आप लोगों की, ये याद रखना है आप लोगों ने, रावी नदी के तट के ऊपर में स्थित है। एक्चुअल में फ्रेंड्स हड़प्पा जो है ये इंडस वैली सिविलाइजेशन का, इंडस वैली सिविलाइजेशन या सिंधु घाटी सभ्यता का पहला स्थल था जिसको खोजा गया था, और ये आप लोगों का रावी नदी के किनारे के ऊपर में स्थित है, ठीक है। तो ये आप लोगों ने ध्यान रखना है। तो आप देख सकते हो फ्रेंड कि ये हड़प्पा सभ्यता की जो स्थल है उन कहाँ कहाँ पर में वो लोकेटेड है। आप लोग देखोगे हड़प्पा सभ्यता इसको कहा जाता है क्योंकि सबसे पहली जगह थी जहां पर में खुदाई हुई थी इस सभ्यता के लिए। ओके, तो सबसे पहला स्थल था हड़प्पा। इसको Indus valley civilisation, Harappa civilisation भी कहते हैं, ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन भी इसको कहा जाता है क्योंकि कांसे का बहुत ज्यादा इस्तेमाल इस समय में होता था। अब आप लोग यहाँ पर मैं जो है फ्रेंड्स देख पा रहे होंगे कि ये है रावी नदी, ठीक है, रावी नदी। रावी नदी जो है बाद में जाकर चेनाब नदी में जाकर मिल जाती है। तो रावी नदी जो है ये आप लोगों के इसके, ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड के अंदर में, लेफ्ट हैंड जो बैंक है वहां पर में हड़प्पा नाम का स्थल आप लोगों का लोकेटेड है। तो ये आप लोगों को याद रखना है। तो हड़प्पा शहर जो है रावी नदी के किनारे पे स्थित है। दयाराम साहनी ने इसकी खोज की थी, इसकी खुदाई की थी बेसिकली। इसके अलावा मोहनजोदारो जो है फ्रेंड्स, ये याद रखना है आप लोगों ने, मोहनजोदारो पूरी हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा शहर पाकिस्तान में है, ठीक है। और ये आप लोगों को मिलेगा सिंधु नदी के किनारे पर, जो मेन सिंधु नदी है उसके किनारे के ऊपर में, तो ये आप लोगों ने याद रखना है, ठीक है। चलिए now friends, यहाँ पर मैं आप देख सकते हो एक जो है लिस्ट आप लोगों के सामने है कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट वाले शहर कौन सी कौन सी नदियों के किनारे पर बसे हुए। तो ये देखिए आप लोग की इतना इंपॉर्टेंट वाली पूरी की पूरी जो आप लोगों की लिस्ट है वो आप लोगों को मिल जा रही है, जिससे कि एक नहीं फ्रेंड्स कई सारे क्वेश्चंस आप लोग सॉल्व कर सकते हो। ओके, तो हड़प्पा नाम का जो शहर था सबसे पहले खोजा गया था 1921 के अंदर में, रावी नदी के तट के ऊपर में ये स्थित है। दयाराम साहनी ने इसको खुदाई की थी इसकी, ठीक है। मोहनजोदारो दूसरे नंबर पे खोजा गया था, सिंधु नदी के किनारे पे स्थित है ये। आर डी बैनर्जी जो है इन्होंने इसकी खोज की थी। ये दोनों के दोनों शहर आप लोगों को मिलेंगे फ्रेंड पाकिस्तान में। चान्हूदारो जो है ये एक ऐसा शहर है सिंधु नदी के किनारे पर ही बसा हुआ है, ठीक है। एनजी मजूमदार ने इसकी खोज, इसकी खुदाई की थी उस समय में, अंग्रेजों के समय में। ये आज के पाकिस्तान में स्थित है चान्हूदारो। और ये चान्हूदारो एक ऐसी जगह है जहां पर मैं सीटाडेल या ऊपरी नगर दुर्ग आपको नहीं मिला है। अदरवाइज क्या होता है, हड़प्पा नगर दो भागों में विभाजित होते हैं जनरली, ठीक है। कुछ ऐसे भी नगर है जो आप लोगों के तीन भागों में विभाजित है, जैसे धोलावीरा आप लोगों का। लेकिन फ्रेंड ज्यादातर जो शहर है वो दो भागों में विभाजित है, सीटाडेल और निचला नगर, लोअर टाउन। तो सीटाडेल है ही नहीं चान्हूदारो के पास में, ओके। तो ये भी आप लोग याद रख सकते थे। कालीबंगान जो है ये आप लोगों को मिलेगा फ्रेंड्स राजस्थान के अंदर में, लोथल गुजरात के अंदर में, भोगवा नदी के तट के ऊपर में, सुरकोटदा जो है ये भी गुजरात के अंदर में है, सुरकोटदा घोड़े की हड्डियों के अवशेष मिले आप लोगों को, ठीक है। बनावली हरियाणा में है और धोलावीरा गुजरात के अंदर में, ठीक है। ये लिस्ट आप लोगों का पूरा इंग्लिश में भी अवेलेबल है, आप इसको देख सकते हो। Now friends अगर हम लोग यहाँ पर मैं आगे करें, यहाँ पर मैं हमारे इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के सीरीज के अंदर में, तो निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीय प्रशासन को ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिश क्राउन में स्थानांतरित कर दिया गया? पहले क्या था, हमारे भारत पर ईस्ट इंडिया कंपनी शासन करती थी, ईस्ट इंडिया कंपनी। तो हमारे भारत के ऊपर में जो कब्जा किया था एक्चुअल में ईस्ट इंडिया कंपनी ने किया था। ईस्ट इंडिया कंपनी काफी समय तक भारत के ऊपर में शासन करती रही, लेकिन ब्रिटेन का जो शासन था, ब्रिटेन का जो आ, सरकार थी, ब्रिटेन की सरकार, उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी से भारत को ले लिया, ठीक है। एक कानून पास किया गया और बोला गया कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है आपकी, अब उसके पास में अधिकार ना रहेगा, डायरेक्टली ब्रिटेन के जो क्राउन है, ब्रिटिश क्राउन है, मतलब ब्रिटेन का जो, ब्रिटेन की जो सरकार है उसके हाथ में रहेगा पूरा भारत का शासन, ठीक है। और ये किया गया था एक्ट ऑफ 1858, ठीक है। इसको एक्ट ऑफ गुड गवर्नेंस भी कहा जाता है, ठीक है, act of good governance in India.
ओके, तो आंसर आप लोगों का हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी 1858 का अधिनियम, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 या act of good governance in India भी इसको कहा जाता है। ठीक है, तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आप लोगों का। तो 1858 के अंदर में ईस्ट इंडिया कंपनी से सारे अधिकार ब्रिटिश साम्राज्य के हाथ में दे दिए गए। बंगाल विभाजन की घोषणा किसके द्वारा की गई थी? किसने बंगाल विभाजन की घोषणा की थी कि बंगाल को जो है विभाजित करके ईस्ट बंगाल बनाया जा रहा है? तो ईस्ट बंगाल बनाने की घोषणा किसने की थी, ये भी आप लोगों से पूछ सकते हैं। तो ईस्ट बंगाल बनाने की जो घोषणा है friends, Lord Curzon, Lord Clive, Lord Canning, Cornwallis. तो लॉर्ड कर्जन जो है इन्होंने की थी, ये याद रखना है आप लोगों ने। बंगाल का विभाजन किया गया था आप लोगों का फ्रेंड्स आपका 1905 में, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने। 16 अक्टूबर 1905 को जो है ये याद रखना है आपने, बंगाल का विभाजन अस्तित्व में आया था। ठीक है, चलिए तो आंसर इसका हो जाएगा friends option number A, Lord Curzon ने इसकी घोषणा की थी 20 जुलाई 1905 को और 16 अक्टूबर 1905 को ये विभाजन अस्तित्व में आया था। इसकी घोषणा की गई थी 20 जुलाई को। ठीक है, तो घोषणा किसने की थी? इसकी घोषणा की थी लॉर्ड कर्जन ने, जो उस समय में भारत के वायसराय थे। ठीक है, ये याद रखेंगे आप लोग, भारत के वायसराय थे ये। और इसके अलावा जो है फ्रेंड्स, इसके विरोध में, बंगाल विभाजन के विरोध में हमारे भारत में एक आंदोलन शुरू हुआ था और वो आंदोलन था स्वदेशी आंदोलन। तो भारत में स्वदेशी आंदोलन किस चीज के वजह से शुरू हुआ था? तो बंगाल का विभाजन कर दिया गया, तो हमारे भारतीय लोग जो थे, स्पेशली इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो लोग थे, उन लोगों ने इसका विरोध किया कि भाई बंगाल का विभाजन क्यों किया गया। ठीक है, हिंदू मुस्लिम में फूट डालने के लिए, भारतीयों का बंटवारा करने के लिए बंगाल का विभाजन कर दिया गया। तो भारत में क्या करना चाहिए, हम लोगों ने भारत में बनी हुई चीज़ों का ही इस्तेमाल करना चाहिए, इसी वजह से स्वदेशी आंदोलन यहाँ पर में चलाया गया, ये याद रखना है आप लोगों ने। ठीक है, तो बंगाल में स्वदेशी आंदोलन जो है वो बंगाल विभाजन के बाद चलाया गया था। अब ये बंगाल का विभाजन 1905 से 1911 तक रहा। 1911 में बंगाल का विभाजन रद्द कर दिया गया था, वापस से बंगाल को एक कर दिया गया। ओके, गुप्ता वंश का प्रथम स्वतंत्र शासक कौन था, ये बताना है आप लोगों ने। ठीक है, स्वतंत्र भारत का, गुप्ता वंश का पहला स्वतंत्र शासक कौन था? श्रीगुप्त, चंद्रगुप्त एक, समुद्रगुप्त, कुमारगुप्त। तो देखिए फ्रेंड्स, गुप्ता वंश की बात करें अगर हम लोग, तो गुप्ता वंश ने भारत के अंदर में, ठीक है, उत्तर भारत के अंदर में बेसिकली तीसरी से जो है छठवीं शताब्दी तक ऊपर में नॉर्थ इंडिया में शासन किया है। श्रीगुप्त इसके संस्थापक थे, ठीक है, संस्थापक संस्थापक थे। और वही अगर हम लोग बात करें कि इसका प्रथम स्वतंत्र शासक कौन था, क्योंकि श्रीगुप्त और घटोत्कच जो है वो शक राजाओं के अधीन रहकर अपना शासन चलाते थे। इनका पहला स्वतंत्र शासक था चंद्रगुप्त प्रथम। ठीक है, गुप्त वंश जो है इसने भारत के अंदर में बहुत ज़्यादा जो है अच्छे काम किए हुए हैं। काफ़ी सारे आप देखोगे भारत का लिटरेचर के अंदर में विकास हुआ, ठीक है, आर्किटेक्चर के अंदर में विकास हुआ, पोएम्स काफ़ी सारी लिखी गई गुप्ता काल के अंदर में, काफ़ी सारे ग्रंथों को लिखा गया उस समय काल के अंदर में, गुप्ता काल के अंदर में। इसी वजह से जो है golden period of ancient India इसको कहा जाता है। प्राचीन भारत का प्राचीन भारत का स्वर्ण युग इसको कहते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये याद रखना है आप लोगों ने, प्राचीन भारत का स्वर्ण युग किसको कहा जाता है, ठीक है, गुप्ता वंश को कहा जाता है। तो आंसर इसका जो है गुप्ता वंश का पहला स्वतंत्र शासक कौन था, अगर ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो चंद्रगुप्त प्रथम, ठीक है। चंद्रगुप्त प्रथम जो है इसने जो एक उपाधि ली थी वो भी आप लोग याद रखोगे, इसने महाराजा अधिराज की उपाधि धारण की थी, महाराजा, ठीक है, अधिराज, महाराजा अधिराज की उपाधि धारण करने वाला पहला गुप्ता वंश का शासक था। इसका बेटा जो था उसका नाम था समुद्रगुप्त, और आप लोगों को बता दूं कि समुद्रगुप्त जो है वो भी बहुत ही महान शासक था। चंद्रगुप्त एक का बेटा समुद्रगुप्त, इसको नेपोलियन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है समुद्रगुप्त को, ठीक है। Now next question की तरफ में आगे बढ़ते हैं। समुद्रगुप्त जो कि चंद्रगुप्त प्रथम का बेटा था, और आपको पता होना चाहिए फ्रेंड्स कि समुद्रगुप्त भी अपने पिता की तरह ही बड़ा ही पराक्रमी था, इसको नेपोलियन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। इसके बारे में हम लोगों को काफ़ी सारी जानकारी मिलती है इसकी एक प्रशस्ति से। तो वो प्रशस्ति जिसको प्रयाग प्रशस्ति भी कहा जाता है, ओके, ये इस तरीके से है वो प्रशस्ति, प्रयाग प्रशस्ति पिलर के ऊपर में लिखी हुई है। तो ये किसने लिखवाई थी? तो ये उसका दरबारी कवि था हरिसेन, उसने लिखवाई थी, ये याद रखना है आप लोगों ने, हरिसेन ने। अच्छा, कालिदास जी जो है ये चंद्रगुप्त दो के समय काल के थे, चंद्रगुप्त दो। अश्वघोष किसके समय काल के थे ये? कनिष्क के दरबारी थे ये, कनिष्क के दरबारी कवि थे अश्वघोष, कनिष्क के, ये याद रखना है आप लोगों ने, अश्वघोष जिन्होंने बुद्ध चरितम लिखी है। और बाण भट्ट जो है ये हर्षवर्धन, ठीक है, हर्षवर्धन नाम के जो राजा थे ना वर्धन वंश के, उनके दरबारी कवि थे बाण भट्ट, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हो। तो समुद्रगुप्त के दरबारी कवि थे हरिसेन, और इन्होंने समुद्रगुप्त की तारीफ में प्रशस्ति बनवाई थी, प्रयाग प्रशस्ति जिसको कहा जाता है, ठीक है। चलिए, तो ऐसे ही फ्रेंड्स लाइक एंड शेयर करते रहेंगे आप सभी लोग। मैं जैसे देख पा रहा हूँ काफी सारे लोगों ने लाइक कर दिया है सेशन को। जिन लोगों ने teaching pariksha चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग teaching pariksha को सब्सक्राइब भी जरूर करते रहेंगे फ्रेंड्स, ताकि आगे के वीडियोस भी आप लोगों को ऐसे ही मिलते रहे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर में। आ, आप लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंदारिया महादेव मंदिर का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? तो कंदारिया महादेव टेम्पल, ठीक है, कंदारिया महादेव टेम्पल आप लोगों को मध्य प्रदेश के अंदर में मिलेगा। मध्य प्रदेश में भी कहाँ मिलेगा? तो ये मिलेगा आप लोगों को फ्रेंड्स खजुराहो के अंदर में, खजुराहो के अंदर में, खजुराहो जो नाम की जगह है आप लोगों की, ठीक है, छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है, मध्य प्रदेश में छतरपुर डिस्ट्रिक्ट है, छतरपुर, छतरपुर डिस्ट्रिक्ट, वहां पर मैं खजुराहो नाम का एक जगह है जहां पर मैं बहुत सारे मंदिर बने हुए, खजुराहो टेम्पल कॉम्प्लेक्स उसको बोला जाता है पूरा का पूरा। वहां पर मैं आपको एक मंदिर मिलेगा जिसको कंदारिया महादेव मंदिर बोलते हैं। इसको धंगदेव नाम के चंदेला राजवंश के राजा ने बनाया था, ठीक है। कौन से राजा थे वो? ठीक है, चंदेला राजवंश के, चंदेला, चंदेला राजवंश का शासन था यहाँ पर में, और नौ सौ निन्यानवे एडी के अंदर में इस मंदिर का निर्माण करवाया गया, ये भी याद रख सकते हो आप लोग, ओके। चलिए।
तो चंदेला वंश के धंगदेव नाम के राजा ने इसका निर्माण करवाया था। आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप देख सकते हो काफी सुंदर सा मंदिर है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, मंडप क्या हुआ करता था? मंडप के बारे में आप लोगों को जानकारी मिलती है मंडप के बारे में, तो मंडप क्या चीज हुआ करती थी, ठीक है। मंडप एक सेक्रेड प्लेस था मंदिर के अंदर में, एक हॉल हुआ करता था जहां पर में लोग इकट्ठा हो सकते थे, एक पाथ था जिसके अराउंड में लोग घूम सकते थे, या वह स्थान जहां पर में मुख्य देवी देवता की मूर्ति रखी जाती थी। तो देखिए अगर हम लोग बात करेंगे फ्रेंड्स मंदिर की, तो मंदिर के अंदर में जैसे ही आप प्रवेश करोगे तो मंदिर में एक जगह ऐसी होती है जहां पर में आप लोग इकट्ठा हो सकते हो, ठीक है। और इकट्ठा होने के बाद में यहाँ पर में बैठते हो आप लोग, ठीक है, जहाँ पर में इकट्ठा हो सकते हैं, एक असेंबली हॉल जो होता है आप लोगों का, जहाँ पर में आप बैठते हो बहुत देर तक, ठीक है, उसको मंडप कहा जाता है। जहाँ पर में मुख्य देवी देवता की मूर्ति रखी जाती है उस जगह को कहा जाता है गर्भगृह। तो ये जो ये आपको ऑप्शन दिया हुआ है इसको तो कहा जाता है गर्भगृह, ये याद रखना है आप लोगों ने, गर्भगृह इसको कहा जाता है गर्भगृह, ओके। और वही अगर हम लोग बात करेंगे फ्रेंड्स इस पर्टिकुलर की, पर्टिकुलर क्वेश्चन की मंडप की, तो मंडप जो है एक ऐसा हॉल होता है जहां पर लोग इकट्ठा हो सकते हैं, ठीक है। सीटेट के अंदर में ऑलरेडी आ चुका है ये क्वेश्चन, एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है फ्रेंड्स, याद रखना है आप सभी लोगों ने। बाकी फ्रेंड्स एक चीज मुझे अभी ध्यान जो आई है वो भी आप लोगों को बता देता हूँ कि जो सीटेट के बारे में काफ़ी सारे बच्चे जो है पूछ रहे थे, कल भी काफ़ी सारे कमेंट्स आए, कॉल्स भी आ रहे थे। तो सीटेट की जो लाइव है आप लोगों की बैच वो लॉन्च हो चुकी है, सीटेट लाइव बैच आप लोगों की, ठीक है। इसके लिए जो भी आप लोगों को जानकारी चाहिए, ठीक है, वो आप लोगों को पूरी की पूरी मिल जाएंगी friends seven six one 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 zero one one zero one इस नंबर पे कॉल करके, या फिर nine six nine seven triple eight triple four इस नंबर पे कॉल कर सकते हो आप लोग, या फिर फ्रेंड्स आई बटन के ऊपर में आप लोगों को जो ऐप है उसका लिंक दिया हुआ है उसके ऊपर में भी आप लोग जानकारी हासिल कर सकते हो, ठीक है, teaching pariksha ऐप के ऊपर में जाकर। तो आप लोगों का मंडप वह स्थान होता है जहां पर में लोग इकट्ठा हो सकते हैं, ठीक है। चलिए now friends, विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? सबसे ऊंचा पठार, ठीक है, सबसे ज्यादा ऊंचाई के ऊपर में जो है। पठार का मतलब होता है फ्रेंड जो अपने आसपास वाले एरिया से थोड़ा ज्यादा ऊंचाई के ऊपर में होता है, एक ऊंची उठी हुई जो फ्लैट जमीन होती है उसको पठार कहा जाता है, प्लेट्यू, ठीक है। तो दक्कन का पठार, मालवा पठार, छोटा नागपुर का पठार या तिब्बत का पठार सबसे ज्यादा ऊंचाई के ऊपर में। तो 4000 से लेकर 6000 मीटर की ऊंचाई तक का जो पठार है, ठीक है, वो है तिब्बत का पठार। चाइना के अंदर में मिलेगा आप लोगों को। वैसे तिब्बत अपने आप को एक स्वतंत्र देश भी मानता है, लेकिन चाइना ने उस पर कब्जा किया हुआ है। तो तिब्बत का जो पठार है, ठीक है, ये 4000 से 6000 मीटर की ऊंचाई पर है समुद्र की सतह से, ठीक है, क्योंकि 4000 से 6000 मीटर ऊंचा बोल रहे हो तो किससे, किसके कंपैरिजन में, तो समुद्र की सतह से जो है ये 4000 से 6000 मीटर की ऊंचाई के ऊपर में है ये, ओके। तो ये थोड़ा सा आप लोगों ने याद रखना है। ये यहाँ पर मैं आप देख सकते हो ये है तिब्बत, ओके, और तिब्बत का पठार इसको कहा जाता है। और जैसे हमारे दक्कन का पठार है ना, यहाँ पर में दक्कन का पठार, वैसे ही यहाँ पर में तिब्बत का पठार है, थोड़ा ज़्यादा ऊंचा ही है। दक्कन का पठार जो है इतना ऊंचा नहीं है जितना कि तिब्बत का पठार। तिब्बत का पठार दक्कन के पठार से ऊंचाई के मामले में जो है वो दुगना है, दुगनी ऊंचाई के ऊपर में है। ये यहाँ आप देख सकते हो तिब्बत का पठार, तिब्बत प्लेट्यू, ठीक है।
चलिए, तो ये 4000 से लेकर 6000 मीटर की ऊंचाई पर है। कहीं पे 4000 मीटर की उसकी ऊंचाई है, कहीं कहीं पे जाके 6000 मीटर तक चली जाती है इसकी ऊंचाई तिब्बत के पठार की। ये याद रखना है आप लोगों ने। नाउ फ्रेंड्स एनसीईआरटी बेस्ड एक और क्वेश्चन आप लोगों का आप लोगों के खिदमत में पेश है। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर मैं आप लोगों से पूछा जा रहा है, यहाँ पर मैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के अंदर में, ठीक है, इस क्वेश्चन के अंदर में पूछा जा रहा है कि अल इदरीसी कौन थे, राइटर, डॉक्टर, जियोग्राफर, हिस्टोरियन कौन थे। तो अल इदरीसी कौन थे? तो अल इदरीसी जो है फ्रेंड्स आप लोगों ने याद रखना एक जियोग्राफर थे, ठीक है, जियोग्राफर, जियोग्राफर जिन्होंने, अच्छा कहाँ से थे ये जियोग्राफर जिन्होंने जो है मैप बनाया था, ठीक है, ये जियोग्राफर थे फ्रेंड्स अरब से, अरेबिक लैंग्वेज के अंदर में इन्होंने जो है अब बहुत सारी चीज़ें लिखी थी। मैं आप लोगों को यहाँ पर मैं इनके बारे में कुछ बताना भी चाहूँगा। तो अर जो है अल इदरीसी अरब जियोग्राफर थे, ये याद रखेंगे आप लोग, अरब जियोग्राफर अल इदरीसी, ठीक है। इन्होंने एक मैप बनाया था जिसके अंदर में इन्होंने आप देख सकते हो कि भारत को इस तरीके से बनाया इन्होंने, दक्षिण भारत को ऊपर में दिखा दिया, ठीक है, और उत्तर भारत को दक्षिण में दिखा दिया उन्होंने। ये देख सकते हो आप श्रीलंका है, श्रीलंका को नॉर्थ में दिखा दिया उन्होंने, तो उल्टा बना दिया था मैप इन्होंने। तो साउथ इंडिया को टॉप में और श्रीलंका को, साउथ इंडिया और श्रीलंका को टॉप में और नॉर्थ इंडिया को साउथ में दिखाया उन्होंने। इवन जो है फ्रेंड्स अगर आप इसको देख पाओगे यहाँ पर मैं अरेबिक भाषा के अंदर में उन्होंने जगहों के नाम भी लिखे हैं, तो आपको कन्नौज का नाम इसके अंदर में मिल जाएगा भारत के अंदर में, ठीक है, कन्नौज। तो उत्तर प्रदेश का कन्नौज शहर का नाम भी इसके अंदर में उन्होंने मेंशन किया हुआ है। बट उनसे गड़बड़ ये हो गई कि उन्होंने नॉर्थ इंडिया को साउथ इंडिया, साउथ इंडिया को नॉर्थ इंडिया दिखा दिया उन्होंने अपने मैप के अंदर में। तो अरेबिक भाषा में लिखा था, अरब ज्योग्राफर थे ये, ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकता है। ओके नेक्स्ट फ्रेंड्स अगर हम लोग यहाँ पर मैं बात करेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की, निम्नलिखित में से किस दिल्ली के सुल्तान की प्रशंसा में एक संस्कृत प्रशस्ति पाई गई है? संस्कृत की प्रशस्ति पाई गई है। तो दिल्ली सल्तनत का कौन सा सुल्तान है? दिल्ली सल्तनत का सुल्तान जिसकी प्रशंसा में, ठीक है, चलिए दोनों पेपर क्लियर हो गए। साक्षी धीलू जी कॉन्ग्रेचुलेशन आपको जी। तो देखिए बलबन और इल्तुतमिश के अंदर में काफी सारे लोग यहाँ पर मैं अलग अलग आंसर दे रहे हैं। तो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा फ्रेंड कि संस्कृत की प्रशस्ति बोल रहे हैं दिल्ली के अंदर में। अच्छा आंसर दिख रहा है क्या आप लोगों को? कोई बात नहीं। तो बलबन जो है फ्रेंड्स इसकी प्रशस्ति पाई गई है, ठीक है, आप लोगों का, क्योंकि यहाँ पर मैं क्या बोला है, दिल्ली में पाई गई है और वो भी कौन सी भाषा में? भाषा संस्कृत। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, संस्कृत भाषा में मिली है आप लोगों को। वैसे तो दिल्ली के अंदर में अरबी भाषा के अंदर में अलाउद्दीन खिलजी की भी मिली है आप लोगों को, ठीक है, कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद में, जिसमें बताया गया है कि अलाउद्दीन खिलजी को भगवान ने खुद चुना है राज करने के लिए, क्योंकि उसमें मूसा और सुलेमान जैसे जो है वो गुण विद्यमान थे, ठीक है, मूसा और सुलेमान जो थे उनके जैसे गुण इसके अंदर में थे अलाउद्दीन खिलजी के अंदर में, ऐसा उन्होंने खुद ने लिखा है, ऐसा थे कि नहीं थे इसके अंदर में सच में वो गुण पता नहीं, ठीक है, लेकिन उसने खुद ने लिखवाया अपनी प्रशस्ति के अंदर में, क्योंकि भगवान की भगवान ने उनको खुद चुना है। ओके, तो ये पूछा जाए कि भगवान ने खुद चुना है उस राजा को राज करने के लिए, ऐसी प्रशस्ति कहाँ किसकी मिली है? अलाउद्दीन खिलजी की मिली है कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद में, बट वो अरबी भाषा में लिखी हुई है आपकी। अगर मैं बात करूं बलबन की जो प्रशस्ति आप लोगों को मिली है वो संस्कृत भाषा की मिली है, दिल्ली के अंदर में मिली है हमको, संस्कृत के अंदर में, पुराना किला जो है आपका वहां पर में दिल्ली के अंदर। ओके।
तो आंसर इसका जो है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आप लोगों का। इसमें जो है संस्कृत प्रशस्ति जो हम लोगों को मिली है, जिसके अंदर में ये बताया गया है कि जो बलबन है उसका राज्य गजनी से लेकर जो है बंगाल गौड़ राज्य तक फैला हुआ था, अफगानिस्तान से लेकर साउथ इंडिया तक फैला हुआ था। भाई वो ज़्यादा ही फैला दिया तुमने बलबन भाई साहब, थोड़ा समझाते अपने लोगों को कि इतना ज़्यादा नहीं बताना पड़ता, इतना ज़्यादा नहीं फैला था यार, हमको पता है वो चीज़ का। आपको क्या लगा बाद में पता नहीं चलेगा करके इस बात का? तो इतना नहीं फैलाना था उसको, थोड़ा कम फैलाना था। हमको भी पता है यार साउथ इंडिया के अंदर में अलाउद्दीन खिलजी ने पहली बार हमला किया था। अब मेरे बच्चे क्या सोचेंगे तुम्हारे बारे में, अच्छा लगता कि तुमको ऐसा? वो बोलेंगे सर लेकिन अलाउद्दीन खिलजी ने पहली बार हमला किया, आपने बोल दिया कि द्रविड़ द्रविड़ तक साउथ इंडिया तक फैला हुआ था, अच्छा नहीं लगता ना ऐसी बात। ठीक है, नेक्स्ट टाइम से ध्यान रखना। तो इनकी जो प्रशस्ति है उसके अंदर में बताया गया है कि गजनी से लेकर जो है बंगाल तक इनका शासन फैला हुआ था और नॉर्थ इंडिया से अफगानिस्तान से लेकर जो है वो साउथ इंडिया द्रविड़ तक फैला हुआ था करके, जबकि ऐसा था नहीं एक्चुअल में, ठीक है, क्योंकि इनके बाद में जब अलाउद्दीन खिलजी आया पचास साठ साल बाद, तब पहली बार साउथ इंडिया पे हमला किया गया था आ, मलिक काफूर के द्वारा। निम्नलिखित में से काश्तकार का चाबुक नाम की एक पुस्तक है। काश्तकार, काश्तकार का मतलब होता है किसान, ठीक है, तो किसान का चाबुक, ठीक है, कल्टीवेटर्स विप कॉर्ड, चाबुक, ओके। तो ये काश्तकार का चाबुक किसने लिखी है? केशव चंद्र सेन ने लिखी है, हेनरी डिरोजियो ने लिखी है, पंडिता रमाबाई ने या ज्योतिराव फुले ने? तो आप लोगों को याद रखना है फ्रेंड्स कि ज्योतिराव फुले जो है इन्होंने लिखी है। एक्चुअल में इन्होंने जो है यहाँ पर में मराठी भाषा में इसको लिखा था शेतकरांच्या असूड, ठीक है। अगर आप लोग इसको आ, हिंदी में ट्रांसलेट करोगे तो किसान का चाबुक या काश्तकार का चाबुक बनता है ये, और इंग्लिश में ट्रांसलेट करोगे तो ये बनता है आपका the cultivators whip cord, okay. Jyotirao Phule ने ये पुस्तक लिखी थी शेतकरांच्या असूड, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने। बाकी ज्योतिराव फुले जो है इन्होंने गुलामगिरी नामक पुस्तक भी लिखी थी, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोगों का बनता है। गुलामगिरी किसने लिखी थी? गुलामगिरी, तो गुलामगिरी भी ज्योतिराव फुले ने ही लिखी थी। सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। सत्यशोधक समाज की स्थापना, ठीक है, तो सत्यशोधक समाज की स्थापना 1873 में पुणे के अंदर में जो नीचे दर्जे के, सो कॉल्ड नीचे दर्जे के जो माने जाते लोग हैं, ठीक है, उन लोगों के संरक्षण के लिए, उनके उत्थान के लिए सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी, ठीक है। Now friends, पृथ्वी अपने अक्ष पर एक घंटे में कितना डिग्री का, कितने डिग्री जो है वो कोण पर घूमती है, एक घंटे में कितना डिग्री घूम जाती है? तो पृथ्वी जो है ऐसा पूरा एक चक्कर उसको लगाने में, ऐसा है पूरा एक चक्कर लगाने में उसको जो है वो 24 घंटे का समय लगता है। तो एक घंटे में कितना डिग्री घूमेगी, क्योंकि 360 डिग्री घूमने में उसको 24 घंटे लगते हैं, तो 360 डिवाइडेड बाय 24, ठीक है, तो आंसर होगा 15 डिग्री। तो हर 15 डिग्री घूमने में उसको जो है एक घंटे का समय लगता है, फिर 15 डिग्री घूमेंगी फिर एक घंटा, फिर 15 डिग्री घूमेंगी फिर एक घंटा। इस तरीके से जो है फ्रेंड्स पृथ्वी को पूरा जो है 15-15 डिग्री करके ऐसा घूमने में 24 घंटे लग जाते हैं और उससे 360 डिग्री का उसका एंगल जो है पूरा हो जाता है। तो ये याद रखना है, एक घंटे में 15 डिग्री घूमती है। अच्छा, 45 डिग्री जब अगर घूम जाएंगी तो कितना घंटे हो चुके होंगे, ये बता सकते हो आप लोग मेरे को कमेंट करके?
डीएलएड वाले जो है, देखिए बिहार के बारे में अगर आप पूछ रहे हो कि बिहार के अंदर में, ठीक है, डीएलएड वाले भर सकते हैं क्या, तो बिहार के अंदर में याद रखना, बिहार सिक्स टू एट वाली जो है आपकी सिक्स टू एट, इसके अंदर में आप भर सकते हो डीएलएड वाले, ठीक है, डीएलएड वाले। बस आपका जो है ग्रेजुएशन होना चाहिए, ये याद रखना आप लोगों ने, ग्रेजुएशन जो है वो कंप्लीट होना चाहिए आपका ग्रेजुएशन, और सीटेट पेपर टू आपका क्लियर होना चाहिए, सीटेट पेपर टू, ठीक है, ये आपका क्लियर होना चाहिए सिक्स टू एट में भरने के लिए। Now friends, अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि 45 डिग्री में कितना डिग्री घूमेंगी, अगर 15 डिग्री घूमने में एक घंटा लग रहा है, ठीक है, तो 45 डिग्री घूमने में उसको तीन घंटे लगेंगे, और ऐसा करते करते पूरा 360 डिग्री घूमने में उसको जो है वो 24 घंटे का समय लगेगा, ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। शेरशाह सूरी ने 1539 ईस्वी में कौन से युद्ध में हुमायूं को हराया था? दो बार हराया उसने यहाँ पर में। सर ये क्लास bpsc बिल्कुल ये सिक्स टू एट में भी काम आएंगे आकांक्षा सिंह जी, बिल्कुल, क्योंकि एनसीईआरटी बेस्ड सारा का सारा हम लोग ये पढ़ रहे हैं पूरा का पूरा एनसीईआरटी बेस्ड, और आप लोगों से एनसीईआरटी बेस्ड जो है क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सीटेट में भी, bpsc के एग्जाम के अंदर में भी आप लोगों से एनसीईआरटी बेस्ड बहुत सारी चीज़ें पूछी गई थी। डी ट्रिपल एस बी के अंदर में, UPTET के अंदर में, SUPERTET के अंदर में आप लोगों से यही सारे तो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर शेरशाह सूरी की मैं बात करूँ आप लोगों से, तो शेरशाह सूरी जो है इन्होंने दो बार हुमायूं को हराया था। एक बार हराया था पंद्रह में, ठीक है, और एक बार 1540 के अंदर में इन्होंने हराया था, ठीक है, 1540 के अंदर में। Now friends, यहाँ पर मैं अगर मैं बात करूँ आप लोगों से इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की 1539 1540 के अंदर में, तो 1539 के अंदर में जो लड़ाई हुई थी उसको कौन सी लड़ाई बोलते हैं और इसको कौन सी लड़ाई बोलते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों का, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो 1539 में जो हराया था वो बिहार में चौसा नाम की जगह है, चौसा, वहां पर मैं हराया था, इसलिए इसको चौसा की लड़ाई बोलते हैं। और अगर मैं बात करूं आप लोगों से इसकी 1540 में, इसको बोला जाता है बैटल ऑफ कन्नौज, कन्नौज की लड़ाई, जिसको आप लोग जो है बिलग्राम की लड़ाई भी बोलते हो। बिलग्राम, बिलग्राम नाम की जगह पर हुई थी लड़ाई कन्नौज में, इस वजह से इसको बिलग्राम की लड़ाई भी बोला जाता है। तो चौसा और कन्नौज ये याद रखना है आप लोगों ने, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों का, ठीक है, ओके। तो पंद्रह में चौसा की लड़ाई में शेरशाह सूरी ने हुमायूं को हराया था, 1540 में फिर से हराया कन्नौज की लड़ाई में बिलग्राम, ठीक है, बिलग्राम की लड़ाई भी जिसको बोला जाता है। तो आंसर पंद्रह वाला पूछा है तो कन्नौज आंसर नहीं होगा आपका, जितने भी लोग कन्नौज आंसर लगा रहे हो उन सबका गलत है ये, ठीक है। आंसर चौसा होगा क्योंकि 1539 क्लियरली उसने बोला है 1539 वाला, ठीक है, तो आंसर डी होगा इसका, ठीक है। उसके बाद में फ्रेंड्स अगर हम लोग बात करें यहाँ पर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो भारत में पहला उद्यान मकबरा किस स्मारक किस आ, का किस स्मारक का उदाहरण है? मतलब आपका बेसिकली टॉम, ठीक है, मकबरा बनाया गया लेकिन गार्डन के बीच में, गार्डन के बीच में, तो कौन सा वाला मकबरा था जो गार्डन के बीचों बीच में बनाया गया था, उसके आसपास में गार्डन भी बनाया गया?
ठीक है, तो गार्डन बनाया गया आप लोगों का। तो गार्डन जो है शेरशाह सूरी का मकबरा था, हुमायूं का मकबरा था, इत्तिमादुद्दौला का मकबरा था, या अकबर का मकबरा था। तो हुमायूं का जो मकबरा है, ठीक है, दिल्ली में है, ये भी आप लोग याद रखोगे, दिल्ली के अंदर में है हुमायूं का मकबरा। ओके, तो ये पहला मकबरा था भारत का जो कि उद्यान मकबरा था, मतलब गार्डन स्टाइल में बनाया गया, गार्डन के बीच में। अब भाई लोग आप बताओ, हुमायूं जो यहाँ सोया हुआ है आराम से अपने मकबरे के अंदर में, मर गया वो, ठीक है, तो वहाँ पर मैं आकर जो है एक लड़का लड़की आपस में पीछे में बैठ के बात कर रहे हैं कि लड़का हुआ तो उसका नाम रखेंगे यहाँ पर मैं चरणदास, लड़की हुई तो चमेली बाई, ठीक है। तो अच्छा नहीं लगता ना ऐसे गार्डन वाला मकबरा क्यों बनाना है भाई, जो, जो मर गया इंसान छोड़ दो उसको अकेला, क्यों लोगों को बुला रहे हो यहाँ पर मैं देखो हुमायूं मर गया, हुमायूं मर गया, क्यों भाई क्यों, चुपचाप से रख देते अलग थलग। हुमायूं सोच रहा होगा कि ज़िंदगी में यार इतनी मेहनत की, इतना लड़ाइयाँ लड़ी, ये सब किया वो किया, आखिर तो मर गया, फिर गार्डन वगैरह बना के क्यों और लोगों को बुला रहे हो यहाँ पर, मैं मौत का तमाशा बना रहे हो, ठीक है। चलिए, तो लेकिन याद रख लेना आप लोग, हुमायूं का मकबरा गार्डन स्टाइल में बना हुआ भारत का पहला मकबरा था, दिल्ली के अंदर में हुमायूं का मकबरा, ये भी याद रखना है आप लोगों ने। और हुमायूं के मकबरे के बारे में भी कुछ चीज़ें जो आप लोगों को बताऊंगा मैं, जो एनसीईआरटी में कुछ पॉइंट्स दिए गए आप लोगों के, ठीक है। हस्त बिहिस्त स्टाइल के अंदर में उसको बनाया गया, मतलब आठ ऐसे कमरे हैं, दो कमरे एक साइड में, दो कमरे एक साइड में, दो कमरे, दो कमरे, चार साइड में दो दो कमरे मिलाकर बने करेंगे तो आठ हो जाते हैं, है ना, चार दूनी आठ। और बीच में एक सेंट्रल हॉल है जहाँ पर हुमायूं का मकबरा है, हुमायूं जहाँ सोया हुआ है। तो ऐसे आठ कमरों के बीच में जो सेंट्रल हॉल होता है, ऐसी पद्धति को अष्ट हस्त बिहिस्त कहा जाता है, हस्त बिहिस्त, ठीक है। तो आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, आठ खंभों वाला नहीं है वो, आठ कमरों वाला, ठीक है। तो ये देख सकते हो आप लोग हुमायूं का मकबरा इस तरीके से गार्डन स्टाइल में बनाया गया है हुमायूं का मकबरा। नाउ फ्रेंड्स, किसकी अनुमति से अंग्रेजों ने सूरत में अपना पहला कारखाना स्थापित किया था? तो देखिए ब्रिटिशर्स जो थे, जो ब्रिटिशर्स थे भारत के अंदर में जब पहली बार आए ये लोग, ठीक है, पहला इनका जहाज था हेक्टर नाम का, ओके, हेक्टर नाम का इनका जहाज था, ठीक है, कैप्टन विलियम हॉकिंग्स जो है इसके कप्तान थे। तो ये आए थे 1608 के अंदर में भारत में, और ये गए थे जहांगीर के दरबार में, जहांगीर जहांगीर के दरबार में। और यहाँ पर में जो है फ्रेंड्स उन्होंने क्या किया था, जहांगीर के दरबार में उन्होंने परमिशन मांगी थी। जब तब उन्होंने परमिशन नहीं दी, उन्होंने परमिशन बाद में दी थी, ठीक है। लेकिन जो सूरत में उन्होंने कारखाना स्थापित किया 1611 के अंदर में जहांगीर की परमिशन से, वो उन्होंने स्थापित किया था सूरत के अंदर में। तो सूरत के अंदर में पहला स्थापित किया गया जो कारखाना था वो जहांगीर की परमिशन से किया गया था, ये याद रखना है आप लोगों ने, ओके, जहांगीर के परमिशन से जी। तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ये आप लोग याद रख सकते हो। तो ईस्ट इंडिया कंपनी की अनुमति से लेकर जो है उन्होंने यहाँ पर में 1611 के अंदर में शुरुआत किया था, जिसको उन्होंने जो बनाना था वो स्टार्ट किया था, जो 1613 में जाकर 11 जनवरी 1613 में खोला गया जो कारखाना, ठीक है, सूरत के अंदर में 1611 में बनाना स्टार्ट किया था, 1611 में परमिशन मिल गई थी। स्वदेशी आंदोलन भारत में किसके दौरान शुरू किया गया था? स्वदेशी आंदोलन, तो भारत के अंदर में स्वदेशी आंदोलन हुआ था, तो भारत में स्वदेशी आंदोलन किसके समय काल के अंदर में शुरू किया गया?
कंसेप्ट वाइज क्लास देखिए वो अभी जो है ना आपका इसके अंदर में भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपके क्लियर हो जाते हैं, वो भी हम लोग उसको भी स्टार्ट करेंगे। मैं आपको बता दूं कि आपका यूपी परीक्षा जो चैनल है उसके अंदर में काफ़ी सारे मैंने जो है वो आपकी क्रैश कोर्स उसमें स्टार्ट किया हुआ है यूपी के सभी Exams के लिए। तो यूपी परीक्षा जो चैनल है, यूपी परीक्षा, ठीक है, Danish Sir, ऐसा भी लिख दोगे आप लोग तो मिल जाएगा आप लोगों को, ठीक है। बाकी मैं आप लोगों को जो है डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक भी दे दूंगा और क्लास के लास्ट में आप लोगों को इस इस जो सीरीज़, ये जो सीरीज़ चल रही है इसकी भी प्लेलिस्ट आप लोगों को मिल जाएंगी क्लास के लास्ट में। तो जो भी बच्चे हैं जिन्होंने अब तक पूरे लेक्चर नहीं देखे इस सीरीज़ के, ठीक है, तो वो क्लास के लास्ट में उस प्लेलिस्ट के ऊपर में क्लिक करके पूरी की पूरी आ, सारे लेक्चर्स देख सकते हो आप लोग। तो बंगाल का जो विभाजन हुआ था, ठीक है, उसके खिलाफ, तो बंगाल पार्टीशन जो एजिटेशन था उसके जो है उसमें स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ था आप लोगों का 1905 के अंदर में, ठीक है, 1905 में, तो बंगाल पार्टीशन के खिलाफ में। तो आंसर होगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो बंगाल का विभाजन लॉर्ड कर्जन के समय काल के अंदर में हुआ था, ये याद रखना, लॉर्ड कर्जन ने घोषणा की थी। और आप लोगों को बता दूं कि जो बंगाल का जो पार्टीशन है आप लोगों का, उसकी घोषणा हुई थी 20 जुलाई को, ट्वेंटी जुलाई को हुई थी इसकी घोषणा, और इसको अस्तित्व में लाया गया था 16 अक्टूबर को, 16 अक्टूबर 1905 को ये अस्तित्व में आया था, ठीक है। निम्नलिखित में से किसे राजकुमार खुर्रम के रूप में जाना जाने लगा? जाना जाने लगा नहीं, राजकुमार खुर्रम, खुर्रम उसका नाम था, तो खुर्रम के नाम से जाना जाता था, ठीक है। तो किसका नाम था खुर्रम? कौन सा मुगल राजकुमार था जिसका नाम एक्चुअल में खुर्रम भी था? साइकोलॉजी के साथ में जसप्रीत कौर जी, एसएसटी के साथ में आप कर सकते हो उसको, ठीक है जी। तो शाहजहां जो है उसका असली नाम खुर्रम भी था, ठीक है। तो शाहजहां नाम सुनकर आप लोगों को बड़ा प्यार आता है इसमें, कई लोग खुर्रम सोचते हैं कैसा नाम है खुर्रम, भाई अच्छा नाम है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो खुर्रम एक्चुअल में उसका असली नाम था, और शाहजहां जो है उसका नाम था, जब वो राजा बना तो उसने शाहजहां की उपाधि ली थी, शाहजहां की उपाधि। तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है। तो कौन से नंबर का मुगल बादशाह था ये भी पूछा जा सकता है आप लोगों से। तो बाबर का बेटा हुमायूं, हुमायूं का अकबर, और अकबर का बेटा था, ठीक है, सलीम, जिसको जहांगीर आप लोग बोलते हो, ओके। तो जहांगीर, तो जहांगीर चौथे नंबर का शासक था, तो जहांगीर का बेटा था शाहजहां, ठीक है, शहजादा खुर्रम। तो पांचवें नंबर का मुगल बादशाह था, ये भी याद रखना है आप लोगों ने। दिल्ली का जो लाल किला आप लोग देखते हो, दिल्ली में लाल किला देखते हो ना, जहां से मोदी जी जो है झंडा फहराते हैं, या हमारे भारत के प्रधानमंत्री जो भी होंगे वो झंडा फहराएंगे। तो फ्रेंड्स लाल किले का निर्माण जो है वो शाहजहां ने करवाया था। दिल्ली की जामा मस्जिद, जहां पर मैं करीब पच्चीस हज़ार लोग एक साथ नमाज पढ़ सकते हैं, जामा मस्जिद दिल्ली की, ठीक है, चांदनी चौक के अंदर में, तो वो मस्जिद का निर्माण भी इन्होंने ही करवाया था शाहजहां ने। दिल्ली के अंदर में जो मोती मस्जिद है, ठीक है, दिल, दिल्ली की नहीं, आगरा वाली जो मोती मस्जिद है उसका निर्माण इन्होंने करवाया था, ठीक है। यहाँ पर मैं जो है फ्रेंड्स एक चीज़ देखिए आप लोग यहाँ पर मैं क्वेश्चन से क्वेश्चन निकाल सकते हो। दिल्ली वाली जो मोती मस्जिद है, ओके, दिल्ली वाली मोती मस्जिद वो औरंगजेब ने करवाया था इसका निर्माण, औरंगजेब ने।
जो मोती मस्जिद आगरा वाली है वो याद रखना है आप लोगों ने, मोती मस्जिद आगरा में भी एक मस्जिद आगरा वाली, तो आगरा में जो मोती मस्जिद है वो शाहजहां ने करवाया था, शाहजहां ने करवाया था उसका निर्माण, ठीक है। तो ये वाली जो है मोती मस्जिद, काट नहीं रहा हूँ मैं इसको, यहाँ पर मैं आप लोग लिख लेना, ठीक है, औरंगजेब। और आगरा वाली किसने करवाई थी? आगरा वाली जो है, आगरा जो आगरा वाली मोती मस्जिद है वो शाहजहां ने करवाया था उसका निर्माण, ठीक है, ये आप लोग ध्यान रख लोगे। एक मोती मस्जिद और है, एक मोती मस्जिद और है आप लोगों की, वो मोती मस्जिद है आप लोगों की लाहौर के अंदर में, ठीक है। तो लाहौर की जो मोती मस्जिद है उसका निर्माण किसने करवाया था, ये भी क्वेश्चन बन सकता है आप लोगों से। तीन मोती मस्जिद है, लाहौर वाली जहांगीर ने करवाई थी, आगरा वाली शाहजहां ने, और दिल्ली वाली जो है वो औरंगजेब ने, ठीक है। तो लिख लो आप सभी लोग तीनों के तीनों, ठीक है। सबसे पहले लाहौर वाली मोती मस्जिद लाहौर वाली जहांगीर ने, दूसरी आगरा वाली शाहजहां ने, ठीक है, और तीसरी मोती मस्जिद दिल्ली वाली औरंगजेब ने। एनवीएस के अंदर में दिल्ली वाला पूछा, इस वजह से मैंने आप लोगों को यहाँ पर मैं बता भी दिया उसको। ओके चलिए, ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग यहाँ पर मैं आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का फतवा ए आलमगिरी, ठीक है। फतवा ए आलमगिरी मुस्लिम नियमों का एक संग्रह है, निम्नलिखित राजाओं में से किस काल में इसको लिखा गया था? फतवा ए आलमगिरी। तो आलमगीर नाम किसका था ये आप लोगों ने ध्यान रखना है, बस ये एक इंपॉर्टेंट वाली बात है। आलमगीर, ठीक है, गिरी, तो आलमगीर नाम किसका था ये आप लोग याद रखोगे, आलमगीर। तो आलमगीर की उपाधि किसकी थी, डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है। तो आलमगीर की उपाधि के साथ में औरंगजेब जो है वो गद्दी पे बैठा था, औरंगजेब, औरंग औरंगजेब जो है वो गद्दी पे बैठा था आलमगीर की उपाधि लेकर। तो आलमगीर की उपाधि जो है वो औरंगजेब की थी, और औरंगजेब औरंगजेब के समय में ही फतवा आलमगीरी जारी किया गया था। बेसिकली ये कानून था औरंगजेब के समय का कानून, जिसके तहत औरंगजेब का जो प्रशासन है वो चलता था। तो औरंगजेब ने अपना कानून लागू किया था फतवा आलमगीरी के नाम से, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा आप लोगों का, फतवा आलमगीरी किसने किया था? ओके, तो फतवा आलमगीरी नाम से जो नियम थे वो औरंगजेब के समय में चालू किए गए थे, ठीक है। तो ये आप लोगों का जो है फ्रेंड्स आज का लेक्चर था। आप लोग जो है Danish Sheikh Telegram group, teaching Pariksha Telegram group के ऊपर में जुड़ सकते हो। मैं आप लोगों को इसकी टेस्ट भी दे रहा हूँ अभी यहाँ पर मैं। बाकी मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा फ्रेंड्स कि आप लोगों को यहाँ पर मैं आई बटन के ऊपर में जो है बेसिकली आप लोगों को प्ले स्टोर की लिंक मिल जाएंगी ऐप की। आप लोग जो है फ्रेंड्स यहाँ पर मैं जो है वो क्लिक करके डायरेक्टली ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हो। आप लोग ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर में एक प्लेलिस्ट की लिंक आ जाएंगी, जो प्लेलिस्ट के ऊपर में क्लिक करके आप इस लेक्चर के, इस सीरीज के सारे के सारे लेक्चर्स को रिवाइज कर सकते हो। मैं बहुत जल्दी आप लोगों की एक टेस्ट लेने वाला हूँ फ्रेंड्स, ठीक है।
एक या दो दिन के अंदर मैं आप लोगों को मैं अनाउंसमेंट कर दूंगा कि कब आप लोगों की टेस्ट होने वाली है, और वो टेस्ट को सभी लोगों ने लाइव देखना है ताकि आप लोग उसकी अच्छे से रिवीजन कर सके। ओके, तो पूरा का पूरा आप लोग अभी से रिवाइज कर लीजिए, कम से कम चालू कर लीजिए आप लोग यहाँ पर में, ठीक है। अभी से चालू कर दोगे आप लोग तो ज़्यादा बेहतर तरीके से आगे रहोगे आप लोग। ओके, चलिए मिलते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर में फ्रेंड्स, आप लोगों के साथ में। तब तक के लिए thank you very much, take care and bye, God bless you all. Thank you friends, bye, thank you.